डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, आईएएस बनो, पीसीएस बनो, कोई अच्छी सरकारी नौकरी मिल जाए, ये ख्वाहिश तो सबकी होती है। लेकिन कभी-कभी हमारा दिल रचनात्मकता की उड़ान उड़ना चाहता है। शायद हम एक Artist बनना चाहते हो, शायद चित्रकार बनना चाहते हो, लेकिन कहीं ना कहीं मन में होती है एक शंका कि क्या ये रचनात्मकता भी हमें उसी ऊंचाई तक ले जा पाएगी। इसी बारे में और जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं Dr Awadhesh Misra, जो एक चित्रकार हैं और वो बताएँगे कि कैसे बना सकते हैं हम करियर एक चित्रकार के रूप में। बहुत बहुत स्वागत है मिश्र जी आपका।
नमस्कार आपको और नमस्कार श्रोताओं को। मैं ये बताना चाहूँगा कि चाहे आईएएस, पीसीएस, इंजीनियर, डॉक्टर या जिन प्रोफेशंस के बारे में, जिन व्यवसाय के बारे में समाज ज़्यादा जानता है, उससे कम नहीं है रचनात्मकता का करियर। हम चाहे Artist किसी भी विधा के हों, चित्रकार हों, संगीतकार हों या थिएटर Artist हों, हर एक की अपनी गरिमा है, अपना एक क्षेत्र है जिसमें बहुत ऊंचाई तक जा सकते हैं और इन क्षेत्रों में काम करने पे उतना ही सुख है जो हम किसी और व्यवसाय में कमाते हैं।
हमें ये बताइएगा कि आपने अपने करियर की शुरुआत कब की और क्या ये शुरुआत बहुत आसान रही?
मैंने ये शुरुआत कब की ये तो सोचना ही मुश्किल है कि मैं बचपन में जब से होश संभाला होऊँगा तब से कुछ न कुछ मिट्टी में, दीवार पे, कोयले से, तख्ती पर या अन्य किसी पटल पर कुछ न कुछ करता ही रहा। और स्थिति ये आई कि जब मैं गाँव का स्कूल पार करके इंटरमीडिएट कॉलेज में पहुँचा तो भी प्रोत्साहित करने वाले लोग मिले और जब मैं ग्रेजुएशन में पहुँचा तो वहाँ पे एक Artist मिले जिन्होंने मुझे एक रास्ता सुझाया कि मैं Lucknow आर्ट्स कॉलेज जाऊँ और यहाँ आने के बाद मुझे तमाम रास्ते खुले हुए नज़र आए और मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय में जाके बैचलर्स डिग्री अपनी बीएफए और मास्टर डिग्री एमएफए दोनों कंप्लीट किया और यहाँ से मेरा एक चित्रकारी का करियर शुरू होता है।
तो क्या आपको लगता है कि जो युवा हैं आजकल वो थोड़ा हेजिटेंट है इस चित्रकारी के करियर को अपनाने में, सिर्फ इस वजह से क्योंकि उन्हें लगता है कि अच्छी आमदनी का ज़रिया नहीं बन पाएगी जितना बाकी सारे करियर बन सकते हैं?
जहाँ तक आमदनी का प्रश्न है तो हम बता दें कि कला में दो पक्ष हैं। एक तो यह है कि स्वांतः सुखाय के लिए भी लोग काम करते हैं। अगर हम धन को किनारे रखें तो जो सुख इसमें रचना करने में मिलता है वो अन्यत्र नहीं मिल सकता। और जब धन की बात करते हैं तो अभी रिसेशन के बाद की बात छोड़ दें तो इसमें इतना पैसा था जितना किसी प्रोफेशन में नहीं हो सकता था। आप लोग Indian Art मार्केट को India में और बाहर सुनते होंगे, देखते होंगे कि करोड़ों अरबों में बोलियाँ लगती थीं और सारे कलाकार तो अमीर थे ही, तमाम अन्य व्यवसायी भी कला की ओर आकर्षित होने लगे थे। और जो टेक्नीशियन टाइप के लोग थे, जो कभी कलाकारों के हेल्प किया करते थे, कलाकारों के लिए काम किया करते थे, वे स्वयं कलाकार बनने लगे थे। ये तो रिसेशन आया तो इसमें वे जेन्युइन कलाकार रह गए बाकी कुछ छंट गए, फील्ड से गायब हो गए। पर जहाँ तक करियर का सवाल है तो इसमें भी करियर कम नहीं है। हम स्वतंत्र रूप में भी करियर अपना सकते हैं, स्वतंत्र कलाकार बन सकते हैं या कला शिक्षक बन सकते हैं या अन्य तमाम विभागों में कलाकार की जगह होती है, कलाकार की एक पोस्ट होती है, वहाँ पे हम जॉब कर सकते हैं।
क्या आपको लगता है कि अगर इसे अन्य रचनात्मक करियर जैसे कि थिएटर या फिर संगीत, इनसे अगर देखा जाए तो क्या इसमें प्रसिद्धि कम है या ज़्यादा है या उतनी ही मिल जाती है जो Artist डिज़र्व करता है?
नहीं, किसी भी तरह के का रचना क्षेत्र हो, अगर लगन से किया जाए तो निश्चित रूप से प्रसिद्धि भी है, सफलता है, पैसा है और बहुत कुछ है। लेकिन हम बताते चलें कि कला में कोई शॉर्टकट नहीं है। किसी तरह से शॉर्टकट न करके अगर लगन से काम किया गया है, सिद्धहस्तता है, हाथ में कमांड है या गले में कमांड है, तो फिर आदमी कहीं भी जा सकता है, कुछ भी कर सकता है, दुनिया उसके नीचे है।
क्या भारत में भी उतना ही स्कोप है जितना अन्य देशों में चित्रकारी को लेकर है?
बिल्कुल है। अभी तो लोक कलाएँ जो हमारी बिखरी पड़ी थी सभी क्षेत्रों में, रीजनल में, सुदूर क्षेत्रों में, वो उन मोटिव्स को लेकर, उन तत्वों को लेके हमारे कलाकार आगे बढ़ रहे हैं, अपनी निजता को सामने ला रहे हैं, अपनी मौलिकता को सामने ला रहे हैं, अपने देशज तत्वों को सामने लेके आ रहे हैं और सारे कलाकार इतने प्रयोग कर रहे हैं कि जो देश दुनिया में चारों तरफ उनकी बड़ी मांग है। सब यहाँ की, यहाँ के मौलिक रंग, मौलिक तत्व और भारत की आत्मा को सरोकार रखते हैं, उसका दर्शन करना चाहते हैं, उसका साक्षात्कार करना चाहते हैं, अपने से जोड़ना चाहते हैं।
ऐसा कहा जाता है कि ये रचनात्मकता भगवान की देन होती है। तो अगर कोई नॉन Painter है, एक चित्रकार नहीं है, अपने आप को नहीं समझता चित्रकार, तो क्या वो भी चित्रकारी में दक्ष हो सकता है?
ये बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि बॉर्न Artist को इतना ही हम कह सकते हैं कि अगर वो दो दिन में सफलता अर्जित करता है और अच्छा काम करने लग रहा है और बॉर्न Artist नहीं है, वो चार दिन लग जाएँगे लेकिन सफलता तो मिल जाएगी। एक्सरसाइज ऐसी चीज़ है, अभ्यास ऐसा चीज़ है कि वो रसरी आवत जाते सिल पर पड़त निशान, तो एक पत्थर पे निशान रस्सी भी बना सकती है अभ्यास करते करते। हमें लगता है कि अभ्यास करें तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। किसी भी फील्ड की रचनात्मकता हो, हम उसको उसके पार जा सकते हैं।
तो अगर किसी को चित्रकारी में अपना करियर बनाना हो तो उसका मार्गदर्शन कैसे करेंगे आप, उसे क्या करना चाहिए?
उसे पहले तो मौलिक रूप में अपने स्केचिंग सुधारना चाहिए, अपने ड्राइंग सुधारना चाहिए। जिस समय में वो फालतू समय बिताता है, इधर उधर अपने समय जाया करता है, उस समय उसको एक कागज़ लेके, एक कलम लेके, पेंसिल लेके उन फॉर्म्स को बनाना चाहिए कि जो उसके इर्द गिर्द हैं। उन्हीं में से कोई एक फॉर्म होगा जो बारंबार उसके सामने आएगा, जिसकी आवृत्ति होगी और निश्चित रूप से सुधरता जाएगा। फिर उस फॉर्म्स को लेके वो आगे पेंटिंग कर सकता है। अधिक जानकारी के लिए उसको तमाम आर्ट्स कॉलेजेस हैं India में और बाहर भी, जैसी सुख सुविधा हो, जैसे उसके माध्यम हो, वहाँ जाना चाहिए। तमाम कला गुरु हैं जिनसे व्यक्तिगत रूप से भी संपर्क कर सकता है, वे उसको सही रास्ता दिखाएँगे। लेकिन आर्ट्स कॉलेजेस में जाना, विश्वविद्यालयों में जाना उसके लिए अच्छा रहेगा कि डिग्री भी मिलेगी और दक्षता भी आएगी। डिग्री से वो आगे नौकरियाँ भी पा सकता है, उसका जीवन सुधर सकता है और वो समाज को और भी कुछ दे सकता है, एक रोशनी फैला सकता है कला जगत में।
कुछ एक प्रख्यात कॉलेजेस के नाम अगर आप लेना चाहें।
उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय में फैकल्टी ऑफ Visual Art है, Lucknow विश्वविद्यालय में कला एवं शिल्प महाविद्यालय है और अभी बहुत अच्छे ढंग से स्थापित हुआ है डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय, जहाँ पे ललित कला विभाग बनाया गया है। ये इस मामले में भी अलग है कि सभी अंगों से परिपूर्ण लोग हैं, उनको तो सभी शिक्षा देते हैं। हम लोग उन लोगों को भी शिक्षा देते हैं जो भिन्न रूपेण समर्थ हैं, कि उनका कोई अंग नहीं है, इसके बाद वो अलग ढंग से समर्थ हैं। इसीलिए हम लोग उनके लिए एक शब्द प्रयोग करते हैं, भिन्न रूपेण समर्थ, डिफरेंटली एबल्ड। तो उन लोगों को ट्रेन करते हैं और वे अच्छा काम करते हैं।
ट्रेनिंग लेने के बाद हम कहाँ-कहाँ अपने आप को चित्रकार के रूप में देख सकते हैं, कहाँ-कहाँ हम इंडस्ट्री में अपने आप को पा सकते हैं चित्रकार के रूप में?
चित्रकार के रूप में अगर हम काम करते हैं तो एक तो जो प्राइवेट कला वीथिकाएँ हैं, आर्ट गैलरीज हैं, वहाँ पे जाके हम अपना काम रख सकते हैं, बेच सकते हैं और प्रदर्शनियाँ लगा सकते हैं स्वतंत्र रूप से भी और गैलरी के थ्रू। तो हम उधर तो कमा सकते ही हैं, साथ में कला के शिक्षक हो सकते हैं। इंटर कॉलेजेस से लेके डिग्री कॉलेज और विश्वविद्यालयों तक तमाम स्थान होते हैं जहाँ पे हमको नौकरियाँ मिल सकती हैं। इसके अलावा सभी विभागों में कलाकार का पद होता है, वहाँ पे हम जा सकते हैं और अपना करियर तो बना ही सकते हैं, तमाम लोगों को कला की ओर आकर्षित कर सकते हैं।
एनिमेशन भी इसी से जुड़ा हुआ है?
हाँ, यदि आपके पास ड्राइंग्स हैं तो एनिमेशन तो बहुत सारी ड्राइंग्स को जोड़कर एक फ़िल्म बनाई जाती है तमाम तरह से, तमाम पोज में। तो अगर हमको ड्राइंग आता है, पेंटिंग आती है, तो फिर हम कर सकते हैं, एनिमेशन भी कर सकते हैं।
तो हमारे साथ थे Awadhesh Misra जी, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह चित्रकारी में भी करियर बनाकर ऊँची लंबी उड़ान भरी जा सकती है। और इसी के साथ हम आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं अवधेश जी, आप आए और आपने इतनी सारी जानकारी दी हमारे युवाओं को।
आपको भी।